नमस्कार दोस्तों, Janiye Kaise में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपके लिए स्वास्थ्य संबंधित जानकारियाँ लेकर आते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल Janiye Kaise अभी तक subscribe नहीं किया है तो कृपया subscribe करें, जिससे कि आप हमारे आने वाले सभी वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों, सब्सक्रिप्शन के साथ आप सब्सक्रिप्शन बटन के पास एक नोटिफिकेशन बेल होगी, उस पर क्लिक कीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन प्राप्त होगी। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जो महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ वो है रोज़ रात में सोते वक्त करें मखाने का सेवन। जी हाँ दोस्तों, मखाना कमल के बीज की लाही है। मखाने को देवताओं का भोजन कहा गया है। फूल मखाना पूजा एवं हवन में भी काम आता है। इसे ऑर्गेनिक हर्बल भी कहते हैं, क्योंकि ये किसी भी रासायनिक खाद या कीटनाशी के उपयोग में उगाया जाता है। मखाने के खाने से तनाव कम हो जाता है और नींद अच्छी आती है। रात में सोते वक्त दूध के साथ मखाने का सेवन करने से नींद न आने की समस्या दूर हो जाती है। इसके अलावा मखाने का रोज़ सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और हमारा शरीर भी सेहतमंद रहता है। यह सुवाच्य है तथा आहार के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। बच्चों को इसे देसी घी में बघार कर चिवड़े की तरह नमकीन बना कर दे, वे इसे बहुत पसंद करेंगे। इसे खीर में भी मिलाकर दे सकते हैं। फूल मखाने में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, खनिज, लवण, फास्फोरस एवं लौह पदार्थ भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं। दोस्तों, लंबे वक्त तक जवां दिखना है तो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर मखाने खाइए। दरअसल ये एंटी एजिंग डाइट है। कैल्शियम से भरपूर मखाना जोड़ों के दर्द में फ़ायदेमंद होता है। गठिया में भी इसे खाने से आराम मिलता है।
रात को मखाने दूध में मिलाकर खाएं तो आपको अच्छी नींद आती है। यह शरीर की कमज़ोरी को दूर करता है, साथ ही तनाव को भी ख़त्म कर देता है। मखानों को देसी घी में भून कर खाने से आँखों की रोशनी तेज़ होती है, साथ ही दस्त जैसे रोग से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना न भूलें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो में दिए हमारे चैनल के गोलाकार लोगों पर क्लिक कीजिए, जिससे कि आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब हो जाएंगे।